हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाने जा रही हूँ कढ़ाई पनीर। ये बहुत ही अच्छी और डिलीशियस डिश होती है। और इसमें एक स्पेशल कढ़ाई मसाला तैयार करके बना, डाला जाता है, जिसकी वजह से ये अच्छी लगती है। और वो जो मसाला है, उसको आप फ्रेशली ड्राई रोस्ट करके उसको पीसें और फिर डालें तो इसकी बहुत ज़्यादा खुशबू आती है और वही मसाले का कमाल है। तो ये देखिए कि मैंने कुछ मसाले ले लिए हैं। ये खड़ी सूखी धनिया है, ज़ीरा है, चार पाँच इलायची है, हरी इलायची और ये फेनल सीड जिसको सौंफ कहते हैं और ये लौंग। इसको हम थोड़ा हल्का इसको ड्राई रोस्ट करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे ज़ीरे को एकदम ब्लैक नहीं करना है, बस हल्की सी खुशबू आने लगेगी ना तो बस इसको बंद कर देना है गैस को और ठंडा करके इस मसाले को बहुत ही बारीक पीसना है, क्योंकि ना ये चीज़ खड़े खड़े जब मुंह में आने लगते हैं तो अच्छे नहीं लगते हैं। सो इसको बहुत ज़्यादा बारीक पीस लेना है। अब देखिए कि मैंने पैन चढ़ा दिया है। फिर उसके बाद थोड़ा सा हम ऑयल डालेंगे। सो इसमें ऑयल डाल करके जो मैंने कैप्सिकम और अनियन को चॉप किया है मोटे मोटे टुकड़ों में और पनीर, उसको हम लोग इसमें हल्का फ्राई करेंगे। तो पहले मैं प्याज और कैप्सिकम डाल रही हूँ, शिमला मिर्च, इसको हल्का फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है क्योंकि ये बहुत जल्दी गल जाती है। सो इसको हम लोग स्टर करेंगे कुछ सेकंड्स तक, क्योंकि मसालों में भी डाल के इसको बनाएंगे पकाएंगे तो ये पक जाएगी। अब इसमें हम पनीर डालेंगे। तो पनीर को भी हल्का सा बस फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा फ्राई की भी पनीर अच्छी नहीं लगती, वो फिर रबड़ टाइप का फीलिंग आती है। तो बस हल्की फ्राई करना है पनीर को भी साथ में। और नमक एंड ऑल अभी नहीं डालना है क्योंकि नमक हम लोग मसालों में डालेंगे। नमक अभी डालने से क्या होगा कि फिर वो पानी रिलीज़ होने लगेगा कैप्सिकम और प्याज से। सो नमक नहीं डालेंगे, इसको बस बिना सॉल्ट के ही हम लोग उसको फ्राई करेंगे। ये देखिए हमको लगता है हो गई है। ये पनीर भी हल्की हल्की येलो लग रही है। अब फिर उसको हमने निकाल लिया। अब दोबारा से उसमें हम तेल डालेंगे पैन में तेल हीटअप हो चुका है। अब इसमें जो है थोड़ा सा ज़ीरा जाएगा टीस्पून के बराबर एंड दो तेज़पत्ता डाला है। इसको हल्का क्रैकल होने देंगे। फिर इसके बाद जो मैंने अनियन का पेस्ट बनाया है वो डालेंगे। ये देखिए। अच्छा दो तरह की पनीर Kadhai Paneer बनती है, एक ग्रेवी वाली बनती है और एक सूखी बनती है। तो मैं ये ग्रेवी वाली बना रही हूँ। तो इसमें आप प्याज और टमाटर को पीस के ही डालें तो ज़्यादा बेहतर है, इससे आपकी ग्रेवी बनेगी। तो प्याज को तब तक फ्राई करना है जब तक ये हल्की पिंक ना होने लगे। अच्छा पिसी हुई प्याज, टमाटर ये थोड़ा कुक होने में टाइम लगाती है और इसमें थोड़ा तेल भी ज़्यादा लगता है, क्योंकि ये तेल को जो हम लोग अपने टर्म में कहते हैं पी जाता है। अब इसमें हम डालेंगे टमाटो प्यूरी, इसको भी डाल के थोड़ा पकाएंगे। इस मसाले को बहुत अच्छे से पकाना होता है, नहीं तो फिर इसका कच्चापन जो है रह जाता है तो फिर टेस्ट नहीं आता खाने में। ये लहसुन अदरक जो मैंने थोड़ा सा पीसा था वो डाल दिया है। चलाते रहना है ताकि मसाले सारे मिक्स हो जाएं। और इसके बाद हम कुछ पाउडर मसाले डालेंगे। अब ये देखिए, ये मैं थोड़ा रेड चिली डाल रही हूँ। पनीर जो है हल्की मीठी अच्छी लगती है, कोई भी तरह की पनीर हो। ये कोरिएंडर पाउडर डाला मैंने, तो ज़्यादा रेड चिली डालने की ज़रूरत नहीं है। ये टर्मरिक पाउडर डाल रही हूँ थोड़ा सा, ताकि खुशनुमा कलर हो। और ये मैंने थोड़ा कश्मीरी लाल मिर्च भी डाला कि कलर थोड़ा अच्छा आए, खूबसूरत आए। अब ये सारे मसाले पड़ चुके हैं इसमें। अब इसको हम पकाएंगे बहुत अच्छे तरीके से, क्योंकि कोई भी खाना आपका तभी अच्छा होता है जब आपके मसाले अच्छे पके हुए होते हैं। और मसाले तभी अच्छे से पकेंगे जब ये आप इसमें टाइम देंगे। ये अब सॉल्ट डालेंगे हम। ज़्यादा सॉल्ट भी नहीं डालना है क्योंकि टमाटो प्योरे डाला है तो वो ऑलरेडी खट्टा होता है हल्का। अब इसको ढक के हम लोग टेन मिनट्स तक पकाएंगे।
और ये देखिए, ये मेरा मसाला ऑलमोस्ट पक चुका है, क्योंकि इसमें से तेल रिलीज़ होने लगा है। आप देखिए किनारे किनारे ऑयल दिख रहा है तो इट मीन्स कि मसाले पक चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे कर्ड, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ी सी। कर्ड डाल के बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है। कर्ड डाल के भी हमने पका लिया, थोड़ा मिक्स हो गया है बहुत अच्छे से। अब जो है इसमें जो हमने हल्की फ्राई की हुई पनीर, शिमला मिर्च और अनियन रखा था वो डाल देंगे। फिर इसमें वो जो कढ़ाई मसाला है, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ये हम लोग लास्ट में डालते हैं ताकि उसकी खुशबू जो है बरकरार रहे। ये आ, मसाला हमने डाल दिया, अब इसको बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, ये मिक्स हो गया है। अब जो है इसमें हम थोड़ा गरम मसाला पाउडर डालेंगे, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा। गरम मसाला भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, उसकी अलग ही खुशबू होती है। अब लास्ट में जो इसका बचा हुआ है वो क्रीम, बट मेरे पास क्रीम नहीं है, मेरे पास फुल क्रीम मिल्क है, तो मैं वो यूज़ करूँगी। तो हर चीज़ का जुगाड़ होना चाहिए, ये ना हो कि ये इंग्रेडिएंट नहीं है तो भाई ये खाना नहीं बन सकता। तो मैंने मिल्क का यूज़ किया है। ये देखिए, अब इसको बहुत अच्छी तरह से मिक्स करके और फिर से इसको ढक करके हम लोग five, four to five minute, four to five नहीं, थ्री टू फोर मिनट पकाएंगे, क्योंकि इसमें कुछ ऐसा नॉनवेज तो है नहीं कि इसमें गलना है। बस तेल जैसे ही रिलीज़ होगा, हम मेरा कढ़ाई पनीर मेरी रेडी हो जाएगी। अब इसको हम ढक देते हैं थोड़ी देर के लिए, सिम पे ही रखेंगे। और ये देखिए, ये मेरी कढ़ाई पनीर बन के रेडी हो गई। तेल भी बहुत अच्छा साइड साइड में आया है, बहुत ही यम दिख रही है। ये देखिए, इसको आप स्टीम राइस, ज़ीरा राइस या फिर कोई भी तरह का पराठे के साथ खा सकते हैं। सो, आप मेरी रेसिपी आपको ये पसंद आई है तो आप ज़रूर इसको शेयर करें, लाइक करें और मेरी रेसिपी को ट्राई करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, bye bye.